जय हिंद सभी साथियों को। उम्मीद है कि आप बेहतर होंगे, शानदार होंगे और मस्त होंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज की क्लास और आज की एक बेहतरीन क्लास की तरफ लेकर चलते हैं जो साइंस की क्लास है। MD Classes के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर ये क्लास आप देख पा रहे हैं और ये सुबह का आप जानते हैं कि 10 बज रहे हैं और सुबह के 10 बजे जो साइंस की क्लास होती है पूरी तरह से असिस्टेंट लोको पायलट और बार्क पर बेस्ड होती है। लेकिन अगर आप किसी और भी एग्जाम जैसे ग्रुप डी है या अन्य किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बेहतर क्लास होगी, शानदार सी क्लास होगी। आइए लेकर चलते हैं आज की क्लास की तरफ। और ये टेन डेज का जो शो है उसमें आज डे नंबर फोर है, तो डे नंबर फोर में हम लोग लेकर चलते हैं और इसमें एक क्वेश्चन इको का जिसमें लास्ट बार कॉन्सेप्ट बताए थे उसी कॉन्सेप्ट से जुड़ा हुआ एक क्वेश्चन आपके सामने लेकर आया हूं। पहले इस क्वेश्चन का जवाब दीजिएगा। आज की क्लास में मेरे साथ जो लाइव हैं किट्टू है, विजय मीना है, बिल्कुल बेबी कुमारी है, पूर्णिमा कुमारी है, हारून जी है, सभी दोस्तों का वेरी वेरी गुड मॉर्निंग। आइए शुरू करते हैं। इस सवाल का सही जवाब क्या होगा? पूछा एक प्रतिध्वनि तीन सेकंड में वापस आ जाती है। दोस्त प्रतिध्वनि का मतलब होता है एक ही आवाज का बार बार सुनाई देना जो एक स्रोत से निकले। आप देखिए कोई अगर ध्वनि है जो एक स्रोत से निकलती है और किसी परावर्तक तल से जाकर टकराती है, फिर वापस आ जाती है, एक्स दूरी गई, एक्स दूरी वापस आई, कुल दूरी टू एक्स होती है। और किस चाल से जाती है वी और कितने समय में चलती है, तो एक्स बराबर v into T upon two हो जाता है। तो यहां से आप सवाल का सॉल्व कर सकते हैं। जाहिर सी बात है तीन सौ बयालीस बटा तीन बटा दो है, तो आपको यहां पर लिख लेना है three four two into three by two. Two से काटिए, टू वन जा टू, टू सेवन जा फोर्टीन, टू वन जा टू, साथ में थ्री है। कौन सा सही आंसर आएगा? पांच सौ तेरह। सीधी सी बात है जनता देवनाथ जी, कॉन्सेप्ट ऐसे ही क्लियर होना चाहिए। आप पूरा गुणा क्या करें, आपने एक अंक पर देखा और बाकी आप ऐसे भी देख सकते हैं, तीन दूना छह, एक मिनट, हाँ तीन एकम तीन, हाँ बिल्कुल सत्रह तिया इक्यावन होता है, तो पांच सौ तेरह ही आपका सही जवाब आएगा। क्या सभी का ये जवाब आ गया इको के लिए? और आइडियल इको के लिए जो दूरी होनी चाहिए वो सोलह दशमलव छह मीटर की होनी चाहिए और जो समय होना चाहिए वन अपॉन टेन यानी जीरो पॉइंट वन सेकेंड का होना चाहिए। बोलिए क्लियर है ये कॉन्सेप्ट? ओके आगे चले। अगला सवाल पूछा, वैसे अंग जिनकी मौलिक संरचना या तो एक समान होती है परंतु किया जाने वाला कार्य अलग होगा, क्या कहलाएगा? होमोलागस आर्गन, एनालॉगस आर्गन, क्या कहलाएगा? देखिएगा इसका सही जवाब आपको देना है, बताइए क्या होने वाला है।
एक शब्द सुनिएगा, यहां पे अंग्रेजी जो है, हिंदी जो है थोड़ा परेशान करता है, लेकिन एक होता है वर्ड होमोलॉगस ऑर्गन। क्या होता है? Homologous organ. और जो होमोलॉगस ऑर्गन होता है, होमोलॉगस का मतलब होता है समजात, जिसकी ओरिजिन सेम है और जिसका फंक्शन सेम है। ध्यान दीजिएगा इस बात को, जिसकी ओरिजिन सेम हो, समान उत्पत्ति हो, समान उत्पत्ति हो, ओरिजिन सेम हो और फंक्शन भी सेम हो। होमोलॉगस का तो याद रखिएगा इसका सही जवाब होमोलॉगस ऑर्गन है और इसको हम कहते हैं एनालॉगस ऑर्गन। क्या बोलते हैं? एनालॉगस ऑर्गन, ठीक है, ये एनालॉगस वो होमो, ठीक है, इसी को हम समवृत्ति अंग कहते हैं, समवृत्ति अंग। ओके, तो इसका यही है सेम ओरिजिन, ओरिजिन क्या होगा? सेम होगा, बट फंक्शन क्या होगा? डिफरेंट होगा, कार्य क्या होगा? डिफरेंट होगा, अलग होगा, ठीक है। और इसमें क्या होगा? उल्टा ले लेंगे, ओरिजिन डिफरेंट और फंक्शन सेम। इस सवाल का जवाब दीजिएगा, बढ़िया सवाल है, देखते हैं। ये असिस्टेंट लोको पायलट के फर्स्ट जो सीबीटी वन होता है उसके लिए बेहतर रहेगा। इस सवाल को देखिएगा एकदम। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग भैया Neha, good morning. Kumari Pratibha good morning, Jayanta good morning भैया। क्या होगा? तीन का तीन एकदम, बाकी लोग सी ऑप्शन दे रहे हैं। पेशी उत्तक कितने प्रकार के होते हैं? टिश्यू कितने? मसल्स टिश्यू, यानी अगर मसल्स के बारे में बात करें तीन प्रकार के होते हैं। एक को हम कहते हैं रेखीय, दूसरे को कहते हैं अरेखीय, और तीसरे हैं जिनको हम हृदय बोलती हैं, हृदय कार्डियक। तो यही तीन तरह के मसल्स होते हैं, तीन तरह के मसल्स होते हैं। और आप रेखी जो होते हैं वांछित होते हैं, आपकी इच्छा के अनुसार चलेंगे। वॉलेंट्री ये अवांछित होते हैं जो अमाशय में पाए जाएंगे, रिप्रोडक्टिव सिस्टम में पाए जाएंगे, और ये आपके हार्ट में पाए जाएंगे, हृदय में पाए जाएंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ है, बड़े सुंदर सा सवाल ये भी है, और इस सवाल का जवाब देखिएगा, आराम से दीजिएगा। पूछा है 20 मीटर ऊंचे टावर के शीर्ष पर खड़ा एक लड़का एक पत्थर फेंकता है, जिस वेग के साथ पत्थर जमीन पर हिट करता है, टकराता है, तो वह वेग क्या होगा? बिल्कुल कहां से करेंगे आप इस सवाल का जवाब देखिएगा। 20 मीटर, अब देखिएगा ये 20 मीटर ऊंचा एक टावर है, 20 मीटर का ऊंचा एक टावर है, और इस 20 मीटर ऊंचे एक टावर के बारे में हम कह रहे हैं, एक लड़का यहां पर खड़ा होकर एक पत्थर को नीचे गिराता है, प्रारंभिक वेग क्या हो जाएगा? जीरो। कह रहा है अगर जी का मान यहां पर 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर है, तो कहता है जमीन पे टकराने वाले वेग का मान बताइए, वी का मान बताने की बात कर रहा है। आपसे आपको एक फॉर्मूला याद होगा, we square बराबर U square plus two G H, और प्रारंभिक वेग जब जीरो हो जाए तो वी निकालते हैं under root two G H से। अगर ये फॉर्मूला आप दिमाग में बना रहे तो क्वेश्चन एकदम तगड़े से होगा। टू, आप टू के जगह पे टू ही लिखेंगे, जी के जगह पे दस लिखेंगे, एच के जगह पे भी ट्वेंटी लिखेंगे, आपका बाहर जो आएगा वो ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड, यानी ऑप्शन नंबर ए सही होगा। क्या सभी लोगों ने ए आंसर दिया है? हाँ हाँ बिल्कुल जयंता, बिल्कुल बीस होगा, बीस मीटर पर सेकेंड। क्लियर, क्या होगा सही जवाब? ट्वेंटी मीटर पर सेकेंड। ओके चलिए आगे चलते हैं। निम्न में से किस समूह में बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन होता है? बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन होता है। नेहा क्या कुछ कह रही है? हाँ बिल्कुल हारून जी ए, रवि क्या होगा? हाँ आज सुबह की जो क्लास थी वो आप जानते हैं, जो पेड क्लास में बेसिक साइंस इंजीनियरिंग के जो बच्चे जुड़े हुए होंगे इस बैच में, उनके लिए सॉरी कि सुबह की क्लास जो है बॉडी पेन और फीवर की वजह से नहीं हो पाई, ठीक ना। थोड़ा सा राहत हुआ तो उसके बाद से हम आ गए क्लास लेने के लिए, तो वो क्लास जो है इस क्लास के जस्ट बाद हो जाएगी, ठीक है, तो उसका इंतजार करिएगा। निम्न में से किस समूह में बाह्यतम कोश में एक इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं? तो याद रखिए हमारे लिए ना करो रब से फरियाद, इस वाले ग्रुप में बाह्य कोश में एक इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। अगर दो की बात करें तो बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी, इसमें दो पाए जाते हैं। तीसरे की बात करें तो बनारस, ऐसे बनारस इलाहाबाद या बैगन आलू गोभी इन थैला, बैगन आलू गोभी इन थैला। ऐसे चार की बात करें तो कौन सी, आप जानते हैं काशी गए कौन सी जिंदगी सुने पब्लिक, या काशी गए सुने पार्वती, काशी गए सुने पार्वती, काशी गए सुने पार्वती, ऐसे कर सकते हैं। तो यहां पे अगर आप देखें ध्यान से तो यहां पर क्या आ जाएगा, ली ना क, यानी ये जो आंसर है आपका, ये जो आंसर है ये आपका सही जवाब होगा। सी आंसर आपका क्लियर होगा। लंकेश जी बहुत दिनों बाद नजर आ रहे हैं, मेघनाथ आज नहीं आए हैं, लंकेश आ गए हैं। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पूछा है किस समूह के पौधों को सामान्यतः शैवाल कहा जाता है। क्या कह रहा है कि plants of the which group are commonly called algae. Plant के किस समूह को एल्गी कहा जाता है। आप जानते हैं प्लांट किंगडम पांच प्रकार के होते हैं, पढ़ा होगा आपने प्लांट किंगडम के पांच प्रकार। पहला पढ़ा होगा थैलोफाइटा, नहीं पढ़ा है तो पढ़ लीजिए, थैलोफाइटा। दूसरा आपने पढ़ा होगा ब्रायोफाइटा, ब्रायोफाइटा। और तीसरा आप जानते होंगे जिनको हम कहते हैं थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा कहते हैं, टेरिडोफाइटा। और इसके बाद से आपके पास चौथा आता है जिम्नोस्पर्म, और आजकल जो सबसे अधिक एडवांस पाए जाते हैं पांचवा आता है एंजियोस्पर्म। क्या आता है? जिम्नोस्पर्म। और पांचवा क्या आता है? एंजियोस्पर्म। सर टीटी के लिए क्लास कब से कर सकते हैं? हाँ बिल्कुल टीटी के लिए क्लास कर सकती है, कोई दिक्कत नहीं है। रीता की बहन, अच्छा नीतू कुमारी, बहुत बढ़िया। चलिए क्या होने वाला है इसमें पूछा है, अगर ब्रायोफाइटा के बारे में पूछे तो इसको कहते हैं पादप जगत का उभयचर। इस बात को याद रखिएगा, पादप जगत का उभयचर यानी ये ऐसे प्लांट हैं जो कहां पाए जाते हैं, जल और थल दोनों में। थैलोफाइटा जो होते हैं ये शैवाल होते हैं, एल्गी होते हैं, और ये कहां पाए जाते हैं, या जल में पाए जाते हैं, जलीय होते हैं। इनके पास जड़, तना और पत्तियां नहीं होती हैं, जड़, तना और पत्तियां नहीं होती हैं। टेरिडो जो फाइटा होते हैं इनमें जड़ और तना तो इसमें हाँ आ जाते हैं, लेकिन टेरिडोफाइटा की एक खासियत है कि यहां से संवहन बंडल शुरू होता है, यहीं से संवहन बंडल उपस्थित होता है। पहला ऐसा पादप समूह जिसमें संवहन बंडल उपस्थित था। ओके चलिए यहां पे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जंग रोधी इस्पात में कौन सा तत्व उपस्थित नहीं है? पहले इस्पात के बारे में समझिएगा। इस्पात हम कहते हैं स्टेनलेस स्टील को। किसको कहते हैं? स्टेनलेस स्टील को। तो पूछा स्टेनलेस स्टील में इसमें से कौन सा ऐसा एलिमेंट है जो नहीं पाया जाता? हाँ कौन सा ऐसा है जो नहीं पाया जाता? आप बी के तरफ जा रहे हैं सभी लोग, टंगस्टन के तरफ, क्या यह सही जवाब है? अच्छा, टंगस्टन का सिंबल बता दीजिए। बिल्कुल, मैंने आपसे पहले भी कहा है कि फिकर नहीं करो, फिकर का मतलब क्रोमियम हो गया, नहीं मतलब निकिल, ये तीनों पाए जाते हैं। फिकर नहीं करो, करो का मतलब अब यहां कार्बन आ जाएगा, और कुछ जगहों पे मैग्नीज की भी बात करते हैं। तो स्टेनलेस स्टील में यही पाया जाता है, ठीक है, स्टेनलेस स्टील में यही पाया जाता है। इसका सही जवाब टंगस्टन है। डब्ल्यू इसका सिंबल होता है, सबसे मजबूत। बहुत बढ़िया जयंता, बिल्कुल clear. Sir plant operator category two में देखिए, प्लांट ऑपरेटर कैटेगरी टू वाले जो दोस्त हैं जिनको इलेवन ट्वेल्थ जहां पे पीसीएम वाला, हाँ पीसीएम की आवश्यकता है, बिल्कुल कर सकते हैं। हाँ, काइनेटिक मैग्नेट, देखिए काइनेटिक मैग्नेट वाले दोस्त एक बात समझिएगा, ग्यारह बारह की फिजिक्स और केमिस्ट्री आनी है तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और उस पर जुड़ी हुई बहुत सारी चीजें हम आपको लिए ला रहे, बेहतर तरीके से देंगे। स्टेनलेस स्टील किस कारणवश जंग रोधी है? कौन सा ऐसा कारण होगा जिससे स्टेनलेस स्टील जंग रोधी होगा? कार्बन होगा या सल्फर होगा? कार्बन। बताइए किस वजह से ये जंग रोधी होगा? बताइए किस वजह से जंग रोधी होगा? ए नहीं होगा, ए कार्बन नहीं होगा, यहां क्रोमियम होना है। किस वजह से जंग रोधी होगा? क्रोमियम लगभग 18% के आसपास पाया जाता है। कितने प्रतिशत पाया जाता है क्रोमियम? 18% के आसपास पाया जाता है, ठीक ना। तो याद रखिएगा क्रोमियम के वजह से ही यह क्या होता है? जंग रोधी होता है। हाँ ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, निम्नलिखित में से किन गतिविधियों में स्वैच्छिक मांसपेशियां क्रियान्वित होती है? स्वैच्छिक मांसपेशियों का मतलब वे मांसपेशियां जो आपकी इच्छा के अनुसार चलती है। और जो मांसपेशियां हमारे शरीर में ऐसी हो जो हमारी इच्छा के अनुसार चलेंगी, वो स्वैच्छिक या रेखित मांसपेशियां हड्डियों के साथ जुड़ी होंगी। हड्डियों के साथ जुड़ी होने का मतलब या तो हाथ में होंगी या तो पैर में होंगी। हाथ से लिखना जो है आप जानते हैं कैसी है, स्वैच्छिक मांसपेशियां है। हृदय के धड़कन में कार्डियक मसल्स पाई जाती है, ये स्वैच्छिक नहीं है। पेट में भोजन के लिए आप जानते हैं, हाँ ये अवांछित होती है, ये भी आपकी इच्छा के अनुसार नहीं चलेंगी। अब दूसरा है मेढक का कूदना, यानी यहां पर केवल अगर आप ध्यान दें तो एक आपके पास डी और दूसरा आपके पास ए, क्योंकि डी ऑप्शन अकेले कहीं है नहीं, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा? सी होगा। सही जवाब देने वाले कार्तिक हैं, अभिजीत हैं, रवि हैं, मिष्टी हैं। बिल्कुल जबरदस्त तरीके से आपने जवाब दिया। इसका सही जवाब दीजिएगा। पूछा है बच्चों में प्रोटीन की कमी से होने वाला बीमारी कौन सी है? दोस्त अक्सर ऐसा सवाल पूछा जाता है, आपको याद रखना है कि दो ऐसे रोग हैं, एक का नाम है क्वासरकोर और दूसरे का नाम है जिसको हम कहते हैं क्वासरकोर के अलावा मैरेस्मस।
क्वाशरकोर और मैरेस्मस किस कमी के कारण होते हैं? तो मैरेस्मस को याद रखिएगा, बिल्कुल ये प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट दोनों के कमी से होता है, और क्वाशरकोर केवल और केवल प्रोटीन की कमी से होता है। तो क्वाशरकोर अगर पूछे तो केवल और केवल हाँ प्रोटीन की कमी से। और इसको याद रखने का ट्रिक याद रखिएगा, क्वाशरकोर के लिए कप याद रखिएगा और मैरेस्मस के लिए पीसीएम याद रखिएगा। मैरेस्मस में प्रोटीन और केमिस्ट्री, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट याद रहेगा। ये दोनों ट्रिक ध्यान पे देख लीजिए एक बार, कप क्वाशरकोर प्रोटीन और मैरेस्मस के लिए। एक बार सेशन को सारे दोस्त मेरे शेयर कर दे, ऐसे सेशन चलेगा नहीं जैसे आप जाने जाते हैं अपने प्यार और मोहब्बत के लिए। बेरी बेरी आप जानते हैं विटामिन बी वन में पाया जाता है, थायमीन की कमी से होने वाला रोग है, और पालिशदार चावल जो होता है ना उसी के खाने से यह रोग होता है, पालिशदार चावल से। जबकि पेलेग्रा जो है आप जानते हैं विटामिन बी थ्री के कमी से होता है, इसी को हम नियासिन के नाम से भी जानते हैं। और रिकेट्स जो है विटामिन डी है, विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग क्या है? रिकेट्स है। ओके, कोई डाउट तो नहीं किसी दोस्त को? क्लियर। यहां पर ए ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, एक बार जंग जीत लेते हैं। पूछा है डायलिसिस के बारे में, अक्सर यह वर्ड पूछा जाता है डायलिसिस। डायलिसिस का उपयोग तब किया जाता है जब किसी रोगी को, या जब किसी रोगी किससे संबंधित होता है, जब कोई रोगी किसी और से, हाँ बताइए डायलिसिस किससे संबंधित है? किडनी से संबंधित है, सभी दोस्त बताएं। अच्छा, पेसमेकर किससे संबंधित है पूछा जाता है, तो पेसमेकर शब्द अगर पूछा जाए या एसए नोड पूछा जाए तो आप बताएंगे हृदय से संबंधित है, ठीक ना। या एवी नोड पूछा जाए तो हृदय से संबंधित है, ओके। लेकिन जब आपसे पूछ रहा है डायलिसिस किससे संबंधित है, तो डायलिसिस आपका किडनी से संबंधित है। जब किडनी काम करना बंद कर देता है तो डायलिसिस की प्रक्रिया अपोहन की प्रक्रिया जो होती है, ब्लड को फिल्टर करने की प्रक्रिया है, ओके। अच्छा, ऐसे ही एक सवाल आता है कि भैया एक चक्र चलता है ऑर्निथिन साइकिल, ऑर्निथिन साइकिल का जो चक्र चलता है आप जानते हैं यूरिया, यूरिन में, यूरिन का, यूरिन यूरिया के निर्माण के लिए चक्र चलता है, और ये चक्र लीवर में चलता है। और लीवर के बारे में आप जानते हैं विटामिन ए का स्टोर करता है। लीवर के बारे में आप जानते हैं बहुत सारे चीजों को यह स्टोर करता है, जैसे ग्लाइकोजन को स्टोर करता है। लीवर आपके शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, लीवर आपके शरीर का सबसे बड़ा आंतरिक अंग है। लीवर आमाशय में, आमाशय के बगल में दाहिने साइड में पाया जाता है, और यही लीवर बाइल जूस का सिक्रीशन करता है जो मानव के पाचन तंत्र में क्षारीय माध्यम पैदा करता है, जिसके वजह से अग्नाशयी रस सक्रिय होता है। याद है, जिसके वजह से क्या होता है? अग्नाशयी रस सक्रिय होता है। क्लियर है भैया लंकेश जी, दिनेश जी, सुनील? बिल्कुल क्लियर। चलिए नेक्स्ट सेशन की तरफ चलते हैं। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन किससे संबंधित है? एक बार सभी लोग सेशन को थोड़ा शेयर करेंगे और बताएं अल्ट्रा फिल्ट्रेशन किससे संबंधित है। चार्ट यहां पर वर्ड है, एक है श्वसन, एक है उत्सर्जन, पाचन और प्रसार, डिफ्यूजन। चार शब्द है। अल्ट्रा फिल्ट्रेशन किससे संबंधित है? इमिशन, उत्सर्जन के जगह पे एक्सक्रीशन लिख रहे हैं, एक्सक्रीशन।
अगर आपने न्यूरॉन और नेफ्रॉन शब्द सुना हो तो न्यूरॉन शब्द कहां पाया जाता है? अगर न्यूरॉन शब्द की बात याद रखें तो न्यूरॉन शब्द ब्रेन में पाया जाता है, जबकि नेफ्रॉन शब्द किडनी में पाया जाता है। यहां पर आपने क्या देखा कि जो नेफ्रॉन शब्द होता है दोस्त, वो किडनी की क्रियात्मक और संरचनात्मक इकाई होती है। किडनी की क्या होती है? क्रियात्मक और संरचनात्मक इकाई होती है, क्रियात्मक और संरचनात्मक। यहां पर एक बात आती है मेरे भाई, वो बात आती है कि बोमेन्स कैप्सूल की, ग्लोमेरुलस की, यहां देखिएगा कुछ इस तरह से, और आगे चल के देखिएगा, इसको हम लोग कलेक्टिंग डक्ट बोलते हैं, इसको हम लोग पीसीटी बोलते हैं, इसको हम डीसीटी बोलते हैं, इसको आप लूप ऑफ हेनले बोलते हैं, हाँ हेनले लूप बोलते हैं, हेनले लूप। और यहीं पर अल्ट्रा फिल्ट्रेशन की घटना घटती है। अक्सर आपसे पूछा जाता है बाउमेंस कैप्सूल के बारे में कि बाउमेंस कैप्सूल कहाँ पाया जाता है, तो ये भी नेफ्रॉन में पाए जाते हैं और यहीं पर ब्लड आता है, ब्लड जाता है, यहीं पर ब्लड का फिल्ट्रेशन होता है, अल्ट्रा फिल्ट्रेशन की घटना। एकदम सही जवाब उत्सर्जन की होती है। पूछा जाए बाउमेंस कैप्सूल कहाँ है, ग्लोमेरुलस कहाँ है, आपका जवाब आना चाहिए कि सर नेफ्रॉन में है। आपसे पूछा जाए हेनले लूप कहाँ है, आपका जवाब आना चाहिए नेफ्रॉन में है। हेनले लूप जो है आपको याद है, प्रॉक्सिमल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल और डिस्टल कन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल आपको याद रखना है। जो हेनले लूप है ये हेयर पिन मॉडल बनाता है, इसकी संरचना एक विशेष संरचना होती है हेयर पिन के जैसी। कैसी संरचना होती है? हेयर पिन के जैसी संरचना होती है। ओके, हेयर पिन के जैसी संरचना होती है। एक सवाल है, इसको जवाब दीजिए, ड्यूटेरियम की द्रव्यमान संख्या कितनी होती है? ड्यूटेरियम के बारे में आपसे पूछा है। आप जानते हैं दोस्त, हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक हैं और हाइड्रोजन के तीनों समस्थानिक के नाम अगर ध्यान पे हो तो आप यहां से समझ सकते हैं। समस्थानिक का नाम होता है समान स्थान। वे तत्व जो समान स्थान पर पाए जाते हैं समस्थानिक कहलाते हैं, आइसोटोप्स कहलाते हैं। और आइसोटोप्स के बारे में अगर हम कहें तो हाइड्रोजन के तीन आइसोटोप हुए, one H one, one H two और वन एच थ्री। मेरे भाई पहले वाले को प्रोटियम, दूसरे वाले को ड्यूटेरियम और तीसरे वाले को ट्राइटियम। अगर हम ड्यूटेरियम की बात करें तो इसका एटॉमिक मास होगा दो, इसका वन और इसका थ्री, तो तीनों के एटॉमिक मास अलग हो गए। लेकिन अगर न्यूट्रॉन निकालें तो पहले वाले में जीरो होगा, दूसरे वाले में वन होगा और तीसरे वाले में दो होगा। तो न्यूट्रॉन की संख्या अलग होगी जबकि मास नंबर अलग होगा। आपसे मास नंबर पूछा है, सही जवाब आपने ए ऑप्शन को दिया है। देखिएगा तीसरा जो होता है रेडियो एक्टिव होता है, पूछा जाता है ट्राइटियम कैसा है, तो आपको बताना है रेडियो एक्टिव होता है।
ट्राइटियम कैसा होता है? रेडियो एक्टिव कैसा होता है भैया? रेडियो एक्टिव तो रेडियोधर्मी समस्थानिक कौन पाए जाते हैं? ट्राइटियम पाए जाते हैं। ओके, ऐसे ध्यान पे रखना है। ऐसे ही पोटेशियम है और कैल्शियम है, इसका भी 40 और इसका भी 40, इसका परमाणु क्रमांक 19, इसका 20। जहां पर परमाणु क्रमांक द्रव्यमान समान हो उसको समभारी के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? समभारी। उसको हम आइसोबार के नाम से जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? आइसोबार के नाम से। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा है, सभी अम्ल धातुओं के साथ अभिक्रिया करके कौन सी गैस उत्पन्न होती है? अम्ल की बात पूछा है और हमने आपसे बोला भी था अम्ल जो होते हैं मेरे भाई, अम्ल तीन प्रकार के हो। अम्ल की परिभाषा तीन लोगों ने दी। पहला दिया हाँ अर्हेनियस ने, जिन्होंने कहा जो हाइड्रोजन आयन देते हैं वो अम्ल कहलाते हैं। दूसरा दिया ले, लेविस ने, ब्राउनस्टेड ने दिया जो प्रोटॉन डोनर है वो अम्ल है। तीसरा दिया लेविस ने जो लोन पेयर एक्सेप्टर है वो अम्ल है। यहां पर क्या है कि जो हाइड्रोजन आयन देते हैं वही अम्ल है। अब बात आती है कि हाइड्रोजन अम्ल का रिएक्शन क्षार के साथ कराना है, तो इस रिएक्शन को आप समझिएगा ऐसे, जैसे हम रिएक्शन ले लेते हैं HCl का और इसी HCl का रिएक्शन हम करा देते हैं, धातु है सोडियम, सोडियम के साथ रिएक्शन करा देते हैं। आप बताएं कि कौन सा प्रोडक्ट बनेगा, कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। दूसरा सवाल है H2SO4 है और इसी H2SO4 का रिएक्शन हम करा दे रहे हैं, किससे करा दे रहे हैं? H2SO4 का रिएक्शन मैग्नीशियम से करा दे रहे हैं और आपको बताना है प्रोडक्ट क्या बनेगा। जाहिर सी बात अम्ल का रिएक्शन धातु से हो रहा है, जब भी acid react with acid react with metal तो क्या प्रोडक्ट बनेगा? यहां पर मेटल है तो मेटल के साथ साल्ट बनेगा और साथ में हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी, तो यही रिजल्ट आएगा। यहां पर ऊपर वाले में क्या आ जाएगा? टू NaCl आ जाएगा और साथ में कौन सी गैस रिलीज हो जाएगी? Hydrogen gas. यहां पर क्या आ जाएगा? MgSO4 हो जाएगा, मैग्नीशियम सल्फेट बनेगा और साथ में कौन सी गैस रिलीज होगी? तो हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी। तो हाइड्रोजन गैस दोनों केस में रिलीज होगी, लेकिन आपके साथ बनेगी क्या? मैग्नीशियम सल्फेट और सोडियम क्लोराइड। चलिए सवाल आपके पास एक नया है, जब एक जस्ता धातु के टुकड़े को हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में रखा जाता है तो कौन सी गैस उत्पन्न होती है? बहुत बढ़िया देवनाथ जी चक्रवर्ती, बहुत जबरदस्त। नीतू कुमारी बिल्कुल, हाँ सुनील सिंह एकदम मस्त, मिष्टी एकदम जबरदस्त, किरण सोनी। यहां पर पूछा है, देखिए हमने आपको बताया हुआ है कि केदारनाथ का मंगल, केदारनाथ का मंगल आलू जरा फीका पकाता है, आलू जरा फीका पकाता है, कोर्ट हाई आगे आओ।
यही बताया था, यही बताया है ना, तो याद रखिएगा इसको। केदारनाथ में हाँ जो पोटेशियम है उसकी रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा है। ये ट्रिक याद रखिएगा, केदारनाथ का मंगल आलू जरा फीका पकाता है। आलू जरा, जरा मतलब जिंक, यही क्वेश्चन दिया हुआ है। फीका मतलब आयरन, पकाता मतलब लेड, फीका पकाता है। और यहां पर है कोर्ट मतलब कॉपर, मरकरी हाई, आगे आओ, आगे आओ, कोर्ट हाई आगे आओ, कोर्ट हाई आगे आओ। ऊपर वाले मोर रिएक्टिव होंगे और नीचे वाले लेस रिएक्टिव होंगे। ऊपर वाले कैसे होंगे? मोर रिएक्टिव, और नीचे वाले कैसे होंगे? लेस रिएक्टिव, ठीक ना। अलग अलग तरह के हैं, अलग अलग रिएक्टिविटी का ऑर्डर है। पूछा गया है जब एक जस्ता के धातु के टुकड़े को हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में रखा जाता है तो जाहिर सी बात है हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी। पॉपअप टेस्ट देता है। ये कौन सा टेस्ट देता है? तो एक टेस्ट होता है पॉपअप टेस्ट, नाम सुना होगा पॉपअप टेस्ट के। यहाँ पे हाइड्रोजन गैस को जलाते हैं, विस्फोट के साथ जलता है, ठीक है। वनस्पति तेल के हाइड्रोजिनेशन में उत्प्रेरक कैटलिस्ट के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है? जो दोस्त प्लांट, हाँ प्लांट ऑपरेटर का फॉर्म भरे हैं उनके लिए अति महत्वपूर्ण सवाल है। यह सवाल जो है BARC के लिए भी अति महत्वपूर्ण बनेगा। इसमें निकिल है और याद रखिएगा कभी भी जहां पे हाइड्रोजन को जोड़ना हो, अगर कहीं पर भी डबल बॉन्ड पाया जाए और वहां पर हाइड्रोजन को जोड़ने की प्रक्रिया हो तो निकिल को आप लेकर जोड़ सकते हैं C H three C H three. बस ध्यान ये दीजिएगा, क्या ध्यान देना है आपको? ये ध्यान देना है इसमें कैटलिस्ट के तौर पर, कैटलिस्ट के तौर पर हम लोग किसका इस्तेमाल करते हैं? निकिल को पटकते हैं, हाँ एनआईपीडीपीडी किसका इस्तेमाल करते हैं? निकिल, पैलेडियम और प्लेटिनम, ये तीन का इस्तेमाल करते हैं। तीनों का नाम याद रखिएगा, ये आपका सही जवाब होगा। आधुनिक आवर्त सारणी में किस समूह में हैलोजन को रखा जाता है? अब देखिए अलग अलग ग्रुप है, अलग अलग नाम है। अगर हम कहें अठारहवें ग्रुप की नाम, तो अठारहवें ग्रुप को हम लोग जीरो ग्रुप कहते हैं। अठारहवें ग्रुप को हम लोग क्या कहते हैं? जीरो ग्रुप। या अठारहवें ग्रुप को हम लोग इनर्ट गैस कहते हैं, इनर्ट शून्य समूह कहते हैं, या इसी को हम नोबेल गैस बोलते हैं। और इसी में हमारे पास हीलियम है, नियान है, आर्गन है, क्रिप्टान है, जेनान है, रेडान है, ये एलिमेंट हमारे पास आ जाते हैं। ये अठारहवें ग्रुप के एलिमेंट है। लेकिन अगर हम हेलोजन के बारे में बोलें तो फादर कलेक्टर बेटा इंस्पेक्टर याद करिए, फादर कलेक्टर बेटा इंस्पेक्टर। और ये आप जानते हैं इसका सेकंड पीरियड है, थर्ड पीरियड है, फोर्थ पीरियड है, फिफ्थ पीरियड है। तो अलग अलग पीरियड में अलग अलग एलिमेंट है। ये हेलोजन मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के श्रेणी में आते हैं और इसी के पहले सोलहवें श्रेणी में हमारे पास चैल्कोजन पाए जाते हैं। कौन पाए जाते हैं? चैल्कोजन। बहुत सारे लोग इसका नाम नहीं सुने होंगे तो नोट कर लीजिएगा। चैल्कोजन में हाँ, ओ सचिन सहवाग तेरा पाकिस्तान, बिल्कुल याद रखिएगा, इस तरीके से आपको याद होना चाहिए। ओके, चलिए, तो यहां पर पूछा है किस समूह में हेलोजन रखते हैं, तो अठारहवें समूह में। सोलहवें समूह में हम चैल्कोजन को रखते हैं। और अगर हम बात करें हेलोजन को सत्रहवें में रखते हैं, सॉरी अठारहवें में हम जीरो या नोबेल गैस को रखते हैं। फर्स्ट ग्रुप में हम लोग अल्कली, अल्कली मेटल को रखते हैं। ओके, अल्कली मेटल्स को रखते हैं। यदि किसी दर्पण की फोकस लंबाई पंद्रह है तो यह दर्पण क्या होगा? यानी केवल फोकस दूरी से देखकर बताना है कि मिरर कैसा है, और इससे इसके इमेज का भी पता लगा सकते हैं। आज के क्लास में जवाब दीजिएगा। हाँ सत्रह होगा, वो गलती से दूसरा टिक हो गया था। हाँ दोस्त, बात यह आती है जब फोकस दूरी पॉजिटिव हो, फोकस दूरी पॉजिटिव हो तो ध्यान दीजिएगा, पॉजिटिव फोकस दूरी केवल और केवल कॉन्वेक्स मिरर में होती है। कॉन्वेक्स यानी उत्तल दर्पण में होती है। और उत्तल दर्पण हमेशा कैसा प्रतिबिंब बनाता है? उत्तल दर्पण हमेशा वर्चुअल इमेज बनाता है, और वर्चुअल इमेज हमेशा स्मॉल साइज का होगा। वर्चुअल इमेज कैसा होगा? स्मॉल साइज का होगा। तो आभासी प्रतिबिंब बनेगा, लेकिन कैसा बनेगा? स्मॉल साइज का। ओके, कार्तिक जाधव कह रहे हैं सर मिरर टॉपिक करा दो। बिल्कुल करा देंगे। मिरर टॉपिक में एक बात समझ लीजिए, इसी चैनल पर आप सर्च करिएगा दर्पण और लेंस, इसी चैनल पर सर्च करिएगा, एक 26 मिनट का वीडियो है, पूरी तरह से वो जो ट्रिक है, जादुई ट्रिक है, फिगर के माध्यम से चीजों को समझाया है, बड़ी लाजवाब ट्रिक है, उसको देख लीजिएगा। देखिए दो तरीके से हम चीजों को आपको बताते हैं। एक ये ट्रिक बताते हैं, कोशिश करते हैं कि आपको पता हो कि यह फोकस दूरी है, ये वक्रता केंद्र है और ये अनंत है। अगर वस्तु को अनंत पे रखेंगे तो प्रतिबिंब बनता है कहां पर? फोकस पर। आपको ध्यान देना है कि जो कहानी है वो ठीक उल्टा है। जब भी प्रतिबिंब उल्टा होगा तो रियल होगा, वास्तविक होगा। प्रतिबिंब उल्टा होगा तो कैसा होगा? वास्तविक होगा। याद रहेगा, प्रतिबिंब अगर उल्टा होगा तो वास्तविक होगा, हमेशा याद रखिएगा।
ओके क्लियर। हाँ, प्रतिबिंब हमने कहा अगर इमेज आपका कैसा हुआ, अगर कहीं लिखता है कि इमेज उल्टा है तो इमेज उल्टा है इसका मतलब इमेज कैसा है, रियल है। अगर कह दे कि इमेज सीधा है तो इमेज सीधा का मतलब कैसा है, वर्चुअल है। इमेज सीधा का मतलब कैसा हो जाएगा, वर्चुअल हो जाएगा। याद रहेगा, वर्चुअल हो जाएगा। ओके, कोई डाउट तो नहीं। सर गांव पे आए हैं, यहां नेटवर्क नहीं है सो क्लास नहीं कर पा रहे। कोई नहीं, बाकी लोग बताते रहे जवाब क्या होगा। इस सवाल का जवाब दीजिएगा। एक सवाल आपसे पूछा गया है, इस सवाल का जवाब दीजिएगा, ठीक ना। क्या होगा इस सवाल का जवाब, हमें भी। चलिए इस सवाल का जवाब दीजिएगा, पढ़िए आराम से। एक अवतल दर्पण सूर्य के सामने इस तरह से रखा गया है कि सूर्य के किरणों का अभिसरण दर्पण के मुख्य अक्ष पर पांच सेंटीमीटर दूर एक बिंदु पर होता है। यदि तीन सेंटीमीटर की लंबी एक मोमबत्ती को दर्पण के मुख्य अक्ष पर दस सेंटीमीटर की दूरी पर रख दिया जाए तो मोमबत्ती का प्रतिबिंब कितनी दूरी पर बनेगा। सबसे बड़ी बात, दर्पण हमारे पास अवतल है और अवतल दर्पण में हमेशा सीधा भी, आभासी भी प्रतिबिंब बनेगा और वास्तविक भी, दोनों तरह का प्रतिबिंब यहां पर बनेगा। वास्तविक भी बनेगा और आभासी भी बनेगा। क्लियर है, कैसा बनेगा, वास्तविक भी बनेगा और आभासी भी बनेगा। अब दूसरी बात पे हम लोग चलते हैं। तो दूसरी बात कह रहा है कि वस्तु की दूरी दस सेंटीमीटर है, लेकिन कह रहा है कि पांच सेंटीमीटर दूरी पर, हाँ यानी पांच सेंटीमीटर फोकस दूरी है। फोकस दूरी कितनी है, पांच सेंटीमीटर की, और वस्तु की दूरी जो है दस सेंटीमीटर दूरी है। ठीक है, वस्तु की दूरी कितनी पे है, दस सेंटीमीटर पे। तो यहां पर अगर वस्तु को रख रहे हो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, तो इमेज भी कहां बनेगा, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, और वस्तु के बराबर बनेगा। ये सवाल बस दिखने में बड़ा है, आप लोग के कमेंट जो आए हैं, हाँ बिल्कुल सी ऑप्शन जो होगा, जिस बच्चे ने लगाया होगा सही होगा। आप जानते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर पर अगर वस्तु को रखें तो इमेज भी कहां बनेगा, इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पर बनेगा, इमेज भी सेंटर ऑफ कर्वेचर पर बनेगा। क्लियर हो गया, और दोनों दस सेंटीमीटर दोनों का सही जवाब आएगा। ओके, दस सेंटीमीटर ही सही जवाब आएगा। ठीक है, कोई डाउट तो नहीं?
हाँ चलिए नेक्स्ट सवाल चलते हैं। पूछा है पावर ट्रांसफार्मर की प्रकार, आप देखिए पावर ट्रांसफार्मर की जो कार्य प्रणाली है किसके सिद्धांत पर आधारित है? तो पावर ट्रांस हाँ ट्रांसफर पावर ट्रांसफार्मर की कार्य प्रणाली अगर हम कहें ट्रांसफार्मर तो आप कहेंगे गुरुजी दो प्रकार का, एक को कहते हैं स्टेप अप ट्रांसफार्मर और दूसरे को कहते हैं स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर। जो स्टेप अप ट्रांसफार्मर है इसको हम कहते हैं उच्चाई ट्रांसफार्मर, और स्टेप डाउन जो है उसको हम कहते हैं अपचाई ट्रांसफार्मर। क्या कहते हैं? अपचाई ट्रांसफार्मर। उच्चाई भी और अपचाई भी दोनों जवाब आता है। और यहां पर आपने एक और फार्मूला पढ़ा हुआ है कि भैया ट्रांसफार्मर दो लोगों के सिद्धांत पर कार्य करता है। एक कार्य करता है अन्योन्य प्रेरकत्व पर, अन्योन्य प्रेरण यानी म्यूचुअल इंडक्टेंस की घटना पर कार्य करता है। पूरी ध्यान से इस फॉर्म इस बात को याद रखिएगा। यहां पर भी एक ही सवाल पूछा है, मैं दोनों बता दे रहा हूं। और दूसरा फैराडे के विद्युत चुंबकीय, हाँ फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम पर, तो फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम यहां पर सही आंसर होगा। तो फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम होगा और साथ में आपके पास क्या होगा? अन्योन्य प्रेरण, म्यूचुअल इंडक्टेंस की घटना होगी। और आप जानते हैं कि जब भी हम निकालते हैं तो कैसे निकालते हैं, तो आप जानते हैं कि ई एस बराबर या ई एस अपान ई पी बराबर हम लोग क्या लिखते हैं, एन एस अपान एन पी। यानी जब हमारे पास आता है तो N S upon N P into E P आता है, और इसी को हम लोग ट्रांसफार्मर रेशियो कहते हैं। ट्रांसफार्मर रेशियो अगर एक से बड़ा होगा तो स्टेप अप ट्रांसफार्मर होगा, ट्रांसफार्मर रेशियो अगर एक से छोटा होगा, ट्रांसफार्मर रेशियो के बारे में अगर हम कहें तो एन एस अपान एन पी है, अगर ये एक से छोटा है तो स्टेप डाउन होगा, स्टेप डाउन होगा। अगर ये एक से बड़ा है तो ये क्या होगा, स्टेप अप होगा, इसको स्टेप अप कहेंगे। ओके, कोई डाउट तो नहीं है? बिल्कुल। चलिए आगे चले। बेकिंग सोडा फॉर्मूला पूछा है, तो फॉर्मूले तो बहुत सारे सवालों के पूछे जाते हैं। जैसे सवाल पूछा जाता है नौसादर का फॉर्मूला क्या है, नौसादर का फार्मूला आप बताएंगे क्या होगा। अगर आपसे पूछा जाए पिक्रिक एसिड का फार्मूला क्या होगा, इन दोनों का जवाब भी दीजिएगा। बेकिंग सोडा आप जानते हैं खाने वाला सोडा है। सर जी छुट्टी कब होगा, चक्कर आ रहा है। अरे पंद्रह मिनट पढ़ाए नहीं, चक्कर आने लगा। बेबी कुमारी, अच्छा भैया तुम खाना खा लो, खाना खा लो, खाना खा लो, काहे परेशान हो भैया। मेघनाथ जी मिले, लंकेश भी आए हुए थे। आपका नाम ही मेघनाथ है या हाँ, यहां पर बेकिंग सोडा क्या है? सोडियम बाइकार्बोनेट है। याद रहे जब भी आप पढ़ रहे हैं तो ऐसे केमिस्ट्री को पढ़ें, जब भी बीच में एच आ जाता है ना तो बाई बोलते हैं, सोडियम बाइकार्बोनेट, ठीक है। और सोडियम कार्बोनेट जो होते हैं <laughs> ये वॉशिंग सोडा होते हैं, जैसे ये वॉशिंग सोडा होंगे। ये लाल दवा है, लाल दवा का फार्मूला जो होता है के एम एन ओ फोर होता है, ठीक ना, सोडियम क्लोराइड। ओके, क्लियर होगा, सोडियम क्लोराइड ये होगा। ओके, चलिए, पिक्रिक एसिड का फार्मूला, इसी को हम लोग टीएनटी कहते हैं, ट्राई नाइट्रोटॉलुइन, और इसका फार्मूला ये होता है। चलिए आगे चलते हैं। पूछा है केरोसिन में निम्नलिखित में से कौन सी धातुएं संग्रहित होती है? केरोसिन में निम्नलिखित में से कौन सी धातुएं संग्रहित होती हैं, आपसे पूछा हुआ है। तो केरोसिन के बारे में पूछा है। अब देखो सोना और चांदी जो है इसमें तो हम जानते हैं मेलिबिलिटी भी पाई जाती है, कंडक्टिविटी भी पाई जाती है। हाँ, कंडक्टिविटी चांदी सबसे ज्यादा कंडक्टर कंडक्टिव है। पूछा है केरोसिन में कौन सा होगा, तो सी ऑप्शन जवाब दिया है सभी ने, सभी ने जवाब दिया है सी ऑप्शन। सिलिकॉन जो है ये अर्ध धातु है, सेमीकंडक्टर है। और मरकरी की खासियत क्या है, अलग है थोड़ा। मरकरी जो है, मरकरी जो है लिक्विड मेटल है। मरकरी क्या है, लिक्विड मेटल है, याद रहेगा। और कहा है लेंथेनम की परमाणु संख्या क्या है, लेंथेनम, लेंथेनम को आप जानते हैं, लेंथेनम पीरियाडिक टेबल में चार ब्लॉक होते हैं, S block, P block, D block और एफ ब्लॉक। अगर एस ब्लॉक की बात करें तो एस ब्लॉक में क्या पाया जाता है आप जानते हैं, दो ग्रुप पाए जाते हैं, एक ग्रुप पाया जाता है फर्स्ट और दूसरा सेकंड, और इसमें एक से लेकर आखिरी तक के तत्व पाए जाते हैं। पी ब्लॉक के बारे में अगर ग्रुप के बारे में बात करें तो ये थर्ड ग्रुप से यानी तीसरे ग्रुप से शुरू होता है, बारहवें तक चलता है। और डी जो है दूसरे से नहीं, पी ब्लॉक जो है आप जानते हैं तेरहवें से शुरू होकर अठारहवें तक, और ये तीसरे से शुरू होके ग्यारह बारहवें ग्रुप तक जाता है। और एफ ब्लॉक जो है इनर ट्रांजिशन मेटल है। लेंथेनम की परमाणु संख्या संतावन होती है, सभी ने जवाब दिया है। और ये इनर ट्रांजिशन है, इनर ट्रांजिशन का मतलब हुआ डी ब्लॉक के अंदर पाया जाता है, इनर ट्रांजिशन। एफ ब्लॉक जो है डी ब्लॉक के अंदर पाया जाता है, इनर ट्रांजिशन, ठीक। एक्टिनियम की संरचना क्या होगी? लेंथेनम अगर आपको याद है तो एक्टिनियम की संरचना आप जवाब दीजिएगा, एक्टिनियम की संरचना क्या होगी? हाँ एक बार सभी जवाब दे। बिल्कुल, बहुत सारे लोग जो है शांत नजर आ रहे, ऐसे थोड़े होता है। बिल्कुल एक्टिनियम की परमाणु संख्या बताइएगा, नवासी होगा, बिल्कुल सही जवाब है। एक्टिनियम की परमाणु संख्या नवासी होगा। एक सवाल मैं दे रहा हूं, इस सवाल को थोड़ा आराम से करिएगा। सवाल यह है कि एक गेंद को, एक गेंद को 40 मीटर पर सेकंड के वेग से 60 डिग्री के कोण पर फेंका गया है। आपसे यह पूछा जाता है, उसका, हाँ, उसका सवाल में यह जवाब पूछा गया है कि भैया, ठीक ना, तीन चीजें पूछी जाती है, टाइम ऑफ फ्लाइट, दूसरा पूछा जाता है रेंज क्या होगा, और तीसरा पूछा जाता है कि भैया टाइम ऑफ फ्लाइट रेंज के अलावा हाइट कितना अचीव करेगा। तीनों के बारे में आपको बताना है। अगर फार्मूला याद हो नंदन, गुड मॉर्निंग भैया आपको, तो ये सवाल कर सकते हैं आप। फार्मूला अगर आपके पास याद है तो आप इस सवाल को कर सकते हैं। जवाब दीजिएगा एक अपने हाथ से बनाया हुआ सवाल कैसे करेंगे। आप जानते हैं मैक्सिमम दूरी तक फेंकना हो तो 45 डिग्री पर फेंकेंगे। यहां पर वेग 40 दिया है तो इसको हम यूएक्स मान लेते हैं। 40 गुणे कास थीटा, कास 60 का मान एक बटा दो यानी 20 मीटर पर सेकेंड, और इसको हम यू वाई कहते हैं। ये हो जाता है 40 गुणे रूट थ्री बाई टू यानी ट्वेंटी रूट थ्री। तो दोनों तरह से चीजों को आप देख पा रहे हैं। अब यहां से आप करिए, एक एक करके सवाल करेंगे तो आप जानते हैं टी बराबर क्या होता है। अगर टाइम ऑफ फ्लाइट निकालना है तो two u sine theta upon g होगा, और you sine theta तो यही है, यानी टू यू वाई मान लो इसको जी। तो अगर टाइम ऑफ फ्लाइट पूछता है तो आपको ट्वेंटी रूट थ्री में सीधी सी बात है दस से भाग दीजिएगा, आपके पास फोर रूट थ्री आंसर आ जाएगा। लेकिन अगर आपसे रेंज पूछता है, रेंज, तो आपको you x into T कर दीजिएगा। बहुत आसान फार्मूला बता रहा हूं। You x कितना है, बीस है, और टी कितना है आपके पास, फोर रूट थ्री है, आपके पास आ जाएगा आंसर मीटर में। और यही अगर हाइट पूछता है तो आपको बताना है यू वाई का स्क्वायर अपान टू जी। क्या फार्मूला है, ये फार्मूला ऐसा है जो याद रखिएगा, u square sine square theta upon two g या u y square upon two g, दोनों में से कोई इस्तेमाल कर लीजिएगा, आंसर आएगा। यू वाई का स्क्वायर क्या है, यानी 20 करड़ी में 3 का स्क्वायर करेंगे तो 20 करड़ी में 3 का स्क्वायर कर दीजिए और अपान में टू जी यानी जी का मान 10 कर दीजिए, हो जाएगा सही जवाब बिल्कुल। अब यहां से जो आंसर आएगा वही होगा यहां पे, हाँ बिल्कुल, करड़ी में 3 का 3 आएगा, 20 का स्क्वायर करेंगे 400, 400 गुणे तीन बटा बीस होगा, 0 से 0 2 से काटेंगे 20 यहाँ 60 हो जाएगा, ये हाइट मैक्सिमम 60 मीटर जाएगा। तो इस तरह से आपको सवाल करने हैं कि भैया अलग-अलग सेगमेंट के सवाल कैसे करेंगे, इस तरीके से करिएगा। याद रहिए, रखिएगा कि जब भी आपसे पूछेगा प्रोजेक्टाइल में कि किस एंगल पर फेंके कि मैक्सिमम दूरी जाए, तो 45 डिग्री पर फेंकने पर, यहां नहीं, यहां पे 45 डिग्री पर फेंकने पर आर जो होता है मैक्सिमम होता है, और 60 और 30 पर फेंकने पर, अगर हम कहें 60 डिग्री पर फेंक रहे या हम कहें 30 डिग्री पर फेंक रहे तो रेंज समान होता है। 60 डिग्री पर और 30 डिग्री पर रेंज क्या होता है, सेम होता है, ठीक है। तो चलिए कल से हम लोग प्लांट ऑपरेटर के भी क्वेश्चन लेकर आ जाएंगे। अगर आपने बार का फॉर्म नहीं भरा है तो जरूर भर दीजिएगा। आप जानते हैं कि आपके एग्जाम के लिए, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बार का एग्जाम भी बहुत ज्यादा जरूरी है, बिल्कुल। तो उसको भी देते रहिए, तोड़ते रहिए, बेहतर और शानदार तरीके से आपको एग्जाम देना है, सिलेक्शन लेना है, एक तरह से कहा जाए लक्ष्य हमारा उद्देश्य क्या है, क्लियर है, ठीक है। क्या कह रहे हैं भाई साहब? सर ऑल चैप्टर के न्यूमेरिकल लेके आइए। ओके ठीक है, बिल्कुल मैं सारे चैप्टर का न्यूमेरिकल लेके आऊंगा, बिल्कुल बिल्कुल क्लियर। मैं कल से लेकर आऊंगा। प्लांट ऑपरेटर आप लोगों ने भरा है पीसीएम वाले बैच में? हाँ पीसीएम वाला जो लोग होंगे कर सकते हैं। प्लांट ऑपरेटर भरा है क्या आप लोगों ने? बार्क में एक पोस्ट आई है प्लांट ऑपरेटर की, प्लांट ऑपरेटर की पोस्ट आई है, उसको भर दीजिएगा, बेहतर है, शानदार सा है। कल उसके क्वेश्चन भी आपके सामने मौजूद रहेंगे। और प्लांट ऑपरेटर में केवल टेंथ प्लस टू, हाँ ट्वेल्थ मांगा है, और वो लोग जो पीसीएम, पीसीएम वाले हैं, सबसे अधिक पोस्ट इसी में आई है पीसीएम वाले में। तो जिन लोगों ने बार्क में ये भरा हुआ है, हाँ एकदम भैया फिजिक्स और केमिस्ट्री में केवल न्यूमेरिकल ही है, आएगा क्या दूसरा कॉन्सेप्ट आएगा तो कॉन्सेप्ट के सवाल भी कल लेके आ जाएंगे, कॉन्सेप्ट के भी क्वेश्चन कर लेना, बिल्कुल पूरी तरीके से कर लेना, एकदम हो जाएगा। ओके हाँ ठीक है। तो जिस तरीके से आपको समझ में आए उस तरीके से आपको करना है, लेकिन सिलेक्शन लेना है दोस्त, ठीक है, सिलेक्शन लेना है, सिलेक्शन से पीछे नहीं हट सकते, ठीक है। प्लांट ऑपरेटर आपके लिए बेहतर होगा। इसके अलावा बार्क के कंप्लीट नोटिफिकेशन को पढ़िएगा, कहीं ना कहीं आप एलिजिबल होंगे। नौकरी के इंतजार में असिस्टेंट लोको पायलट के लिए बैठे हैं, एक फॉर्म सामने आया है, उसमें अपना लोकेशन ढूंढिए, क्या टेक्निकल ऑफिसर है, स्पेशल पोस्ट कोई ऐसा है जिसके लिए आप एलिजिबल हैं। अगर आप ऐसे हैं तो उसके लिए आप बिल्कुल तेजी से लगे रहिए, आपका सिलेक्शन होना निश्चित है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद सभी साथियों को, thank you so much. मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए। MD Classes के ऑफिशियल परिवार के तरफ से 15 लाख के रिकॉर्ड सब्सक्राइबर होने पर आप सभी को बधाई। आप सभी हमारे हिस्से हैं, आप सभी के वजह से यह बुलंदी को छुआ गया है। तो बिल्कुल इसके बधाई के पात्र सबसे पहले और सबसे आगे आप हैं, उसके बाद बिल्कुल उसके बाद ही कोई दूसरे नंबर पर किसी को किसी का योगदान है। तो भैया सबसे पहले और बिल्कुल सभी को बहुत सारा बधाई, धन्यवाद। बिल्कुल एलपी जब आएगा तो एलपी के लिए एकदम जबरदस्त तरीके से पूरी तरीके से फोड़ना ही है। एलपी तो आपका एकदम एक ऐसा एग्जाम है जिसको तोड़ के रखेंगे आप। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद सभी दोस्तों को, मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए।